ओम नमो नारायण। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हैं अपरा एकादशी, जो कि ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी होती है, संपूर्ण पारण विधि के बारे में। क्योंकि जिस तरह से एकादशी का व्रत रखना इंपॉर्टेंट होता है, ठीक उसी तरह से व्रत का पारण अगर शुभ मुहूर्त में ना किया जाए और नियमों के अनुसार ना किया जाए तो किए गए व्रत का कोई भी फल प्राप्त नहीं होता है। ऐसे में आप सभी के लिए ये जानना भी जरूरी है कि व्रत का पालन किस प्रकार से करना चाहिए, शुभ मुहूर्त कब से कब तक रहेगा, अगर आप इस दिन समय पर दान ना दे पाए तो क्या करना चाहिए, व्रत का पारण यानी कि व्रत किन चीज़ों से खोलना चाहिए, भगवान को कौन कौन सी सामग्री आप आज के दिन अर्पित कर सकते हैं। अगर किसी का द्वादशी तिथि के दिन कोई और भी व्रत हो, क्योंकि जिस दिन शुक्रवार है उसी दिन द्वादशी तिथि है, व्रत का पारण भी किया जाएगा और इसी दिन प्रदोष व्रत भी है, तो ऐसे में साथ ही आपको जानकारी ये भी मिलेगी कि अगर आपका कोई और भी व्रत इस दिन है तो आप व्रत का पारण किस प्रकार से सुबह के समय करें कि आपका दूसरा व्रत भी प्रारंभ हो सके। तो इसके लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको आने वाले प्रदोष व्रत, अमावस्या, वट सावित्री व्रत, पूर्णिमा, इन सभी की जानकारी और इन सभी की जो तिथि है, शुभ मुहूर्त है, उसकी जानकारी कई दिन पहले ही मिल जाती है। तो आज की वीडियो में सबसे पहले जान लेते हैं एकादशी व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। वैसे तो जिन लोगों ने व्रत रखा है उन्हें तिथि के बारे में जानकारी पहले से ही रहती है। हो सकता है कि आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो, इससे पहले भी एकादशी व्रत की संपूर्ण पूजा विधि की जानकारी और कथा की जानकारी हमारे चैनल पर पहले से ही अपलोडेड है। आप चाहें तो उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। 26 मई गुरुवार के दिन अपरा एकादशी है और इसी दिन व्रत भी रखा जाएगा और अगले दिन यानी कि 27 मई को शुक्रवार के दिन सुबह के समय व्रत खोला जाता है। ऐसे में जो लोग पहली बार एकादशी का व्रत प्रारंभ करना चाहते हैं, वैसे तो उनके लिए यही सलाह है कि निर्जला एकादशी के दिन से आप ये व्रत प्रारंभ कर सकते हैं। एकादशी की तिथि प्रारंभ होगी 25 मई बुधवार की सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट से और समाप्त होगी 26 मई गुरुवार की सुबह दस बजकर चौवन मिनट पर। एकादशी का व्रत जिस दिन रखा जाता है उस दिन सुबह की पूजा आपको ब्रह्म मुहूर्त में कर लेनी चाहिए। 26 मई गुरुवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर एक मिनट पर। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 26 मई गुरुवार की सुबह दस बजकर पचपन मिनट से और समाप्त होगी 27 मई शुक्रवार की सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर। क्योंकि एकादशी का व्रत हरिवासर के समय नहीं खोला जाता है तो हरिवासर का समय इस बार 26 मई को दिन के समय ही समाप्त हो जाएगा। ऐसे में द्वादशी तिथि का जो अगला दिन है यानी कि 27 मई शुक्रवार का दिन है, उस दिन आप आराम से सुबह के समय व्रत खोल सकते हैं। 27 मई शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर सूर्योदय का समय रहेगा और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर दो मिनट पर।
अब जान लीजिए पारण मुहूर्त के बारे में। तो 27 मई शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर आठ बजकर पचास मिनट तक के बीच के समय में आप कभी भी अपना व्रत खोल सकते हैं। यही एकादशी व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त रहेगा। इसके बाद यदि आप व्रत खोलते हैं तो फिर वो आपको पूर्ण फल प्रदान करने वाला मुहूर्त नहीं रहेगा। अब पहले तो बात कर लेते हैं तिथि के बारे में, क्योंकि कई सारे लोग ऐसे हैं जिनके मन में तिथि को लेकर दुविधा होती है। तो वो लोग ये जानना चाहते हैं कि जिस समय से एकादशी की तिथि प्रारंभ हुई होती है, क्या हमें उसी समय से व्रत प्रारंभ करना चाहिए, चाहे वो दिन के किसी भी समय से प्रारंभ हुई हो। तो देखिए, मैं आपको बता दूं, ये बात हर वीडियो में भी आपको बताई जाती है कि एकादशी का जो व्रत है वो एकादशी की सुबह सूर्योदय से प्रारंभ होता है और अगले दिन द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक रहता है, यानी कि पूरे 24 घंटे तक आपको व्रत रखना होता है। ऐसे में जिस दिन आप व्रत रखते हैं उससे एक दिन पहले यदि एकादशी की तिथि लग भी गई है तो उस समय से आपको व्रत नहीं रखना है। उस दिन आपको दशमी तिथि के नियमों का पालन करना होता है। ये बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। अब जान लीजिए कि पारण किस प्रकार से करना चाहिए। तो देखिए, एकादशी का व्रत आपने विधि पूर्वक रखा है, आपने पूरी कोशिश की होगी कि आपसे कोई गलती इस समय जाने अनजाने में ना हुई हो, आपने हर प्रकार से विधिवत भगवान की पूजा भी की होगी और भोग भी लगाया होगा। लेकिन द्वादशी तिथि को भी आपको बहुत सारी बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि द्वादशी तिथि की सुबह आप जल्दी से उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ स्वच्छ पीले वस्त्र यदि हो सके तो धारण करें, नहीं तो लाल या हल्के रंग के वस्त्रों का प्रयोग भी आप इस दिन कर सकते हैं। सबसे पहले सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है, फिर हाथ में जल या पुष्प लेकर दान देने का भी संकल्प लिया जाता है अगर आपने एकादशी का व्रत रखा है। कुछ लोग एकादशी का व्रत ना रखकर केवल पूजा करते हैं और नियमों का पालन करते हैं, तो उन लोगों को भी द्वादशी तिथि के दिन दान देने का संकल्प लेना चाहिए और उसके बाद ही दान देना चाहिए, क्योंकि जो भी दान आप देते हैं यदि वो संकल्प लेकर किया गया हो तो उसका पुण्य कई गुना ज़्यादा प्राप्त होता है। फिर जिस तरह से आपने एकादशी के दिन पूजा की है, ठीक उसी तरह से द्वादशी तिथि को भी सबसे पहले आप भगवान गणेश की, विघ्नहर्ता भगवान गणेश की पूजा करने के साथ ही विष्णु भगवान की और माँ लक्ष्मी जी की पूजा करें। इस दिन तुलसी जी में जल भी अर्पित करना चाहिए। तुलसी जी के गमले में एक दीपक आप अवश्य जलाएं और यदि संभव हो तो आसपास के विष्णु भगवान के मंदिर में जाकर वहां आप सुबह के समय दीपदान कर सकते हैं। केले के वृक्ष की पूजा कर सकते हैं। पीपल के वृक्ष की जड़ में आप मीठा जल अर्पित करके सुबह के समय वहां दीपदान कर सकते हैं। और फिर हाथ जोड़कर भगवान से क्षमा याचना आप जरूर करें कि एकादशी व्रत रखने में यदि जाने अनजाने में आपसे कोई भी गलती हुई हो तो उसके लिए वो आपको क्षमा कर सके। फिर आप भगवान की विधिवत पूजा करें, माँ लक्ष्मी जी की पूजा करें, भगवान को चंदन का तिलक लगाएं, धूप दीपक जलाएं। पूजन की सामग्री के साथ साथ आपको मन ही मन भगवान के मंत्रों का ध्यान करना है। जो भी पूजन सामग्री आप भगवान को अर्पित करते हैं, फल फूल हो, धूप दीप हो, नैवेद्य हो या भोग हो, तो उस समय आप मन में या तो ओम नमो नारायण या ओम नमो भगवते वासुदेवाय या फिर नारायण नारायण इस मंत्र का मन ही मन आप जाप करते रहें। उसके साथ ही आप पूजन सामग्री भी अर्पित करते रहें।
दान में आपको जो भी सामग्री देनी है, चाहे वो पानी से भरा हुआ घड़ा हो, अनाज हो, वस्त्र हो, जैसी भी आपकी सामर्थ्य हो, वैसे द्वादशी तिथि को आप कुछ ना कुछ पीली वस्तुओं का दान करें, चाहे वो पीले वस्त्र हो या पीली दाल हो या पीले फल हो। द्वादशी तिथि को कुछ चीज़ें भूल कर भी दान में नहीं देनी चाहिए, जैसे कि चावल और मिर्च। इसके साथ ही कोई भी काले रंग की वस्तु आप दान ना करें सिवाय काले तिलों के। इस प्रकार से जो भी दान में दी जाने वाली सामग्री है उसकी भी आप पूजा करें, भगवान श्री हरि के चरणों में रखें। यदि दान की कोई भी सामग्री नहीं है तो आप जो भी दक्षिणा देना चाहते हैं उसकी भी पूजा आप कर सकते हैं। भगवान को भोग लगाने के लिए कोई भी मौसमी पीला फल अर्पित कर सकते हैं, कोई भी फल आप अर्पित कर सकते हैं। दूध से बनी मिठाई या फिर श्रीखंड या पंचामृत का भोग आप भगवान को लगा सकते हैं। जिन लोगों की सामर्थ्य किसी भी फल को या मिठाई को अर्पित करने की नहीं है तो ऐसे में वे लोग केवल सादा जल और तुलसी भी भगवान को अर्पित कर सकते हैं, या दही और चीनी के साथ तुलसी दल रखकर भी आप भगवान को अर्पित कर सकते हैं। भगवान अपने भक्तों की श्रद्धा और भक्ति भाव देखते हैं, ये नहीं देखते कि आपने कौन-कौन सी सामग्री उन्हें कम या अधिक अर्पित की है। जिन लोगों का द्वादशी तिथि के दिन कोई और व्रत नहीं है, वो सुबह को भगवान को जो भी भोग आपने लगाया है उसी को प्रसाद रूप में ग्रहण करके खुद भी आप अपना व्रत खोल सकते हैं। द्वादशी तिथि को बिना दान किए व्रत नहीं खोलना चाहिए, तो इसके लिए आप जो भी दान की सामग्री है वो मंदिर में, आसपास जो भी मंदिर हो वहाँ दान में दे सकते हैं। कोई भी ज़रूरतमंद व्यक्ति हो, निर्धन हो, तो आप वहाँ पर दान में ये सामग्री दे सकते हैं। अगर ऐसा भी संभव नहीं है, क्योंकि कई बार लोगों के आसपास मंदिर नहीं होते हैं या ऐसे लोग नहीं मिल पाते हैं, तो आप जो भी दान की सामग्री है उसे आप घर में रखें। अपनी छत पर पशु पक्षियों के लिए पानी रख सकते हैं, बाहर पशुओं के लिए पीने के पानी की व्यवस्था कर सकते हैं। गौ माता को आप हरी घास या फिर जो भी फल मिठाई आपने पूजा में अर्पित किया हुआ है उसका एक हिस्सा गौ माता को दे सकते हैं। और काली चींटियों को आप आटा और शक्कर मिलाकर डाल सकते हैं। आसपास यदि कहीं मछलियाँ हों, जो पानी में रहने वाली मछलियाँ हों, उन्हें आप आटे की गोलियाँ खिला सकते हैं। इसके बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। फिर जब भी आपको अवसर मिले, जब भी समय मिले, तो दान की जो सामग्री आपने रखी हुई है उसका दान आप जरूर करें। द्वादशी तिथि के दिन किन चीज़ों का दान आप ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, तो देखिए ज्येष्ठ का महीना है, इस पूरे महीने में ही जल दान को सबसे उत्तम दान माना गया है। ऐसे में आप प्यासे लोगों को पानी पिलाने की व्यवस्था कर सकते हैं, शरबत का दान कर सकते हैं, प्याऊ लगवा सकते हैं, छबीले लगवा सकते हैं, या आप पानी भरकर जो घड़े का दान किया जाता है उसमें आप थोड़ी सी शक्कर या मिश्री जरूर डालकर दान करें। उसके बाद ही इसको किसी को दान में देना चाहिए। ऐसा करने से आपके पितर भी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि द्वादशी तिथि को किया गया दान पितरों को भी तृप्त करता है। हो सके तो मौसमी फल, जो आजकल तरबूज, खीरे या खरबूजे चलते हैं, आम वगैरह जो भी आप दान में दे सकते हो आसानी से, उसका दान भी आप आज के दिन कर सकते हैं। या मौसमी सब्जियों का भी दान आज के दिन आप कहीं ज़रूरतमंद लोगों को जाकर दे सकते हैं।
इस तरह से आपने सुबह के समय द्वादशी तिथि को व्रत खोल लिया, शाम के समय भी आप फिर भोजन ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन शुद्ध सात्विक भोजन होना चाहिए। लहसुन प्याज का प्रयोग आपको द्वादशी तिथि के दिन भी नहीं करना होता है, क्योंकि पहले ही बता दिया गया है कि दशमी तिथि से लेकर द्वादशी तिथि तक आपको कुछ जरूरी नियमों का ध्यान हमेशा रखना होता है। अब जिन लोगों को द्वादशी तिथि के दिन प्रदोष व्रत या वैभव लक्ष्मी माता का व्रत रखना है, संतोषी माता का व्रत इस दिन रखना है, या कोई भी अन्य व्रत आप इस दिन रखते हैं, तो सुबह के समय आप पारण कैसे करें, क्योंकि किसी भी व्रत में सुबह के समय तो अन्न ग्रहण नहीं किया जाता है और द्वादशी तिथि का पारण भी आपको करना है। तो सुबह की आप पूजा जो भी है, चाहे वो एकादशी व्रत की पारण विधि की पूजा हो या आपका जो दूसरा व्रत है उसकी जो कथा पूजा विधि मंत्र है वो पूजा हो, उसे आप जल्दी संपन्न कर लें। मतलब जल्दी का कहने का ये मतलब नहीं है कि आप सारे काम जल्दी जल्दी से करें, बस आपको शुभ मुहूर्त का व्रत पारण का शुभ मुहूर्त भी ध्यान में रखना है। अगर आपने व्रत रखा है एकादशी का, तो आप शुभ मुहूर्त के बीचों बीच में ही आप व्रत खोलें, इस बात का ध्यान आप रखेंगे। उससे पहले आप कभी भी उठकर पूजा भगवान की कर सकते हैं। फिर दिन भर आप उपवास रखें। जैसे कि शुक्रवार का व्रत है तो शाम के समय आप जो भी प्रसाद रूप में ग्रहण करते हैं, जिसे भी खाकर आप व्रत खोलते हैं, जो भी भोज्य सामग्री, उसे आप द्वादशी तिथि को शाम की पूजा करने के बाद ग्रहण कर सकते हैं। और प्रदोष व्रत है तो इस दिन मीठे का ही भोग लगाया जाता है भगवान शिव को, और मीठा खाकर ही व्रत खोला जाता है। तो क्योंकि इस बार अगर आपने एकादशी का व्रत रखा है और द्वादशी तिथि का भी व्रत आपका है, यानी कि प्रदोष व्रत भी है, तो ये व्रत आपके लिए बहुत कठिन होने वाला है। ऐसे में आप शाम को प्रदोष काल के समय पूजा करने के बाद व्रत खोल सकते हैं। जैसा भी आपने संकल्प लिया है मीठे का या नमक वाले भोजन का, तो उसे आप ग्रहण कर शाम की पूजा करने के बाद आप व्रत खोल सकते हैं। जो लोग संतोषी माता का व्रत रखते हैं और इस दिन खट्टे फल नहीं खाते हैं, तो उन्हें खट्टे फलों का ना तो दान करना चाहिए, ना ही आज के दिन खट्टे फल छूने चाहिए, खुद भी ग्रहण नहीं करने चाहिए। तो इस बात का ध्यान भी आपको आज की पूजा में जरूर रखना चाहिए। अगले दिन आप चाहें तो कैसे भी फल खा सकते हैं। अगर इन सभी प्रश्नों के अलावा, इन सभी जानकारी के अलावा कोई और प्रश्न आपके मन में हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि मैं आप सभी को एकादशी व्रत पालन की सही विधि, बहुत ही आसान विधि जिसे हर कोई कर सकता है, आपको बता सकूं। बाकी तो जिसकी जैसी सामर्थ्य हो, जिनकी सामर्थ्य बहुत ज़्यादा होती है वो तो बहुत विधि विधान से पालन करते हैं, बहुत सारी सामग्रियों का दान कर, करते हैं, लेकिन मैंने आपको कम से कम वस्तुओं के बारे में बताया है जिसे हर कोई दान में दे सकता है, जिसे हर कोई व्रत रख सकता है। एक और वीडियो है जिसमें एकादशी व्रत से जुड़े 20 सवालों के बारे में मैंने डिस्कस किया है। 20 सवाल ऐसे हैं जिनके उत्तर मैंने एक वीडियो में दिए हुए हैं। पोस्ट के माध्यम से भी मैंने आपको इस चैनल पर बता दिया है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा। हो सकता है आपके बहुत सारे ऐसे सवाल हों जिनके उत्तर उस वीडियो में हों। जो लोग भी उस वीडियो का लिंक चाहते हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा ताकि मैं आपको उसी समय वो लिंक शेयर कर सकूं। ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।